अपना ओरिजिनल फ़ोटो कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हो, बिल्कुल ब्लैक ब्लैक है और हमने इसको बिल्कुल एडिटिंग भी नहीं कर रखा है। और भाई हमने इसको फोर लेवल में एडिटिंग किया है। तो कैसा करना है फोर लेवल में एडिटिंग, देखो मैं बता दूँ। सेकेंड लेवल में एडिटिंग अपना कुछ इस प्रकार से हुआ है और थर्ड लेवल में कुछ इस प्रकार से हुआ है और फोर्थ लेवल में कुछ इस प्रकार से ये बन गया, ठीक है ना भाई। तो फोर स्टेप ऐसे बताऊंगा जिससे आप फ़ोटो को इस लेवल तक पहुंचा सकते हो, ठीक है ना भाई। तो कैसे पहुंचा सकते हो बहुत ही इजी तरीके से बताऊंगा और बहुत ही आसान तरीके से इस वीडियो में बताऊंगा, ठीक है भाई। तो यार वीडियो पर हम ज़्यादा बातें नहीं करते हैं और वीडियो को यहाँ से करते हैं स्टार्ट। तो भाई अपना ओरिजिनल फ़ोटो हमें सबसे पहले ले लेना है, ठीक है ना भाई। ओरिजिनल फ़ोटो ले लेंगे, इसके बाद यहाँ से हमें ये फ़ोटो शेयर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप शेयर का आइकन शो कर रहा है तो हमें इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे सामने बहुत सारे ऐप यहाँ पे शो करेंगे। तो भाई हमें इस फोटो को कौन से ऐप में शेयर करना है, मतलब कौन से ऐप में भेजना है, तो अपना फ़ोटो एडिटिंग होके आ जाएगा, ठीक है ना भाई। तो वो सबसे पहला वाला ऐप है वो ऑटोमेटिक ऐप है जिसमें अपना फ़ोटो ऑटोमेटिक एडिटिंग होके बाहर आ जाता है। तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हो रेमिनी ऐप, आप जानते होंगे रेमिनी ऐप को, अगर नहीं जानते हो तो मैं आपको बता दूंगा और आप इस ऐप को प्ले स्टोर पर जाके डाउनलोड कर लेना। तो भाई इसमें अपना फ़ोटो है ना वो शेयर कर देना है, तो अपना फ़ोटो ऑटोमेटिकली एडिटिंग होके इस प्रकार से आ जाएगा, जो कि मैं रेमिनी ऐप में वो अपने फ़ोटो को निकाल के बताऊंगा। तो ये वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैंने एक वीडियो बना दिया है इसके जस्ट नीचे, तो भी वीडियो आप जाके देख लेना, बहुत ईजी तरीके से आपको समझ आ जाएगा, ठीक है। तो भाई ये अपना रेमिनी ऐप से निकाला हुआ फ़ोटो, ठीक है। अब हम इसको एडिटिंग करेंगे, मतलब इसको फेस स्मूथिंग करेंगे, ठीक है भाई। तो फेस स्मूथिंग करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो ये फेस स्मूथिंग करने वाला ऐप ओनली एक ऐप ही है जिसका नाम है Sketchbook ऐप। अगर आप जानते हो तो ठीक है, नहीं तो आप उस ऐप को प्ले स्टोर पे जाके डाउनलोड कर लेना। तो यहाँ से हम अपनी मेन स्क्रीन पर आ जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे कि भाई स्केचबुक कहाँ पर है, ठीक है भाई। तो ये रहा पेंसिल वाला ऐप अपना स्केचबुक, तो हमें इस ऐप को ओपन कर देना है, ठीक है भाई। ओपन करने के बाद हमारे सामने कुछ इस प्रकार इंटरफेस यहाँ पे शो होगा। तो यहाँ पे अपना पहले हमने फ़ोटो एडिटिंग कर रखा है, वो फ़ोटो यहाँ पे शो कर रहा है। तो हमें इसमें अपना नया फ़ोटो लेना पड़ेगा। तो हमें थ्री लाइन वाला आइकन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे इनपुट फ्रॉम फाइल पे क्लिक करना है। इसके बाद डिस्कार्ड पे क्लिक करना है। इसके बाद डिस्कार्ड कर देना है। तो हम सीधा अपने गैलरी में आ जाएंगे, मतलब गैलरी में पहुंच जाएंगे, ठीक है ना भाई। तो यहाँ से हम जो फ़ोटो का एडिटिंग करना चाहते हैं वो फ़ोटो यहाँ पे ले लेंगे। तो यहाँ से हमने जो रेमिनी में से निकाला है वो फ़ोटो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद हम इसका फेस को स्मूथिंग करेंगे, ठीक है भाई। तो फेस को स्मूथिंग करने के लिए क्या करना पड़ेगा, बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान तरीका है। तो भाई स्मूथिंग करने के लिए हम हर बार अलग अलग ट्रिक बताते हैं, हर बार आसान आसान ट्रिक बताते हैं, जो कि आपको समझना बहुत ही ज़रूरी है। और वीडियो को एंड तक देखना, स्किप करके बिल्कुल भी मत देखना। तो हमें पेंसिल वाला आइकन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद हमें बहुत सारे ब्रश यहाँ पे शो करेंगे, तो हमें कौन सा वाला ब्रश यहाँ पे रखना है। तो भाई यहाँ पे आप देख सकते हो स्मूथ, फाइनली हमें ये वाला ब्रश रख लेना है, ठीक है ना भाई, जो कि हमने पहले से इसमें रख रखा है। इतना कुछ रख लिया। इसके बाद हमें यहाँ पे दो लाइन शो कर रही है, हमें इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमने साइज अभी रख रखे तो वही रखनी है, बाकी यहाँ पे पंद्रह कर देना है, मतलब फिफ्टी कर देना है। इसके बाद कट कर लेंगे। इसके बाद हमारे फ़ोटो को जूम इन करेंगे और हमारे फेस के ऊपर हल्की हल्की उंगली से रगड़ेंगे, मतलब ड्रॉ करेंगे, तो यहाँ से अपना फेस है ना वो बिल्कुल क्लीन हो जाएगा, स्मूथिंग हो जाएगा, ठीक है ना भाई। तो बहुत ही ईजी तरीके से यहाँ से आपको स्मूथिंग कर देना है और ये तरीका सबसे बेस्ट है, क्योंकि ऐसा तरीका आपको कोई भाई नहीं बताएगा और कोई रियलिटी भी नहीं बताता है कि भाई किस तरीके से फेस को स्मूथिंग किया जाता है, कैसे Photo editing किया जाता है। सब कुछ ट्यूटोरियल तुम्हारा भाई बताता है, पर तुम भाई को सपोर्ट नहीं करते हो तो ये बिल्कुल गलत बात है, ठीक है ना भाई। तो यार अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को एक लाइक कर दो और कमेंट में एक प्यारा सा कमेंट कर देना, ठीक है ना भाई। तो भाई इसी तरीके से आपको अपना फेस एकदम से स्मूथिंग कर देना है। तो फाइनली मैंने यहाँ से अपने फेस को स्मूथिंग कर दिया। अब हमें क्या करना है, ठीक है भाई, अब हमें इसका शर्ट का कलर चेंज करना पड़ेगा। तो शर्ट का कलर कैसे चेंज करना है, जो मैं इस वीडियो में बहुत ही ईजी तरीके से करके बताऊंगा। तो भाई इस वाले आइकन पे हमें क्लिक कर देना है। इस वाला आइकन पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो प्लस का आइकन, तो हमें प्लस वाला आइकन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे अपनी एक नई लेयर बन के तैयार हो गई। तो हमें लेयर वाला आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो नॉर्मल, तो हमें इस वाला आइकन पे क्लिक करता है ना। इसके बाद यहाँ पे हमें देख लेना है कलर ब्राउन वाला आइकन, तो हमें इसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे राइट का आइकन लगा देना है, ठीक है भाई। यहाँ पे अपना राइट का आइकन लग गया। इसके बाद कट कर लेना है। कट करेंगे, फिर से पेंसिल वाला आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से एक ब्रश को सेलेक्ट करेंगे। तो ब्रश हमें कौन सा रखना है, फाइनली ये वाला ब्रश हमें रख लेना है, ठीक है भाई। अब इसकी साइज हमें बढ़ा लेनी है, बढ़ा दी। अब हमें एक कलर को सेलेक्ट करना पड़ेगा, जो कि अपना शर्ट का कलर ग्रीन है, तो हमें ग्रीन सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद हमारे शर्ट के ऊपर हम रगड़ेंगे, मतलब हल्के हल्की उंगली से रगड़ेंगे तो अपना शर्ट का कलर है ना वो यहाँ से बहुत ही ईजिली तरीके से चेंज हो जाएगा, ठीक है ना भाई। तो फाइनली हमें यहाँ से चेंज कर लेना है। इसके बाद अपने फ़ोटो को डाउनलोड कर लेना है।